बच्चों, आज हम शांकव यानी कोनिक सेक्शन के बारे में जानकारी लेंगे। कोनिक सेक्शन शांकव में विभिन्न प्रकार के वक्र होते हैं। वृत्त भी एक शांकव है, परवलय भी एक शांकव है, दीर्घवृत्त भी एक शांकव है, अतिपरवलय भी शांकव है। इतना ही नहीं, युग्म रेखा भी एक शांकव है। लेकिन आज के लेक्चर में हम विशेष रूप से परवलय के बारे में विस्तृत जानकारी लेंगे। बच्चों, हमें शांकों को समझना है। शांकों को समझने के लिए हम बिंदु P इस प्रकार गति करता है कि किसी निश्चित बिंदु S से उसकी दूरी और किसी निश्चित रेखा से उसकी दूरी PN का अनुपात सदैव नियत बना रहता है, तो बिंदु P का जो रास्ता है या बिंदु पथ, इसको गणितीय भाषा में कहेंगे, वह शांकव होगा। शांकव जो है वो वृत्त भी हो सकता है, सांकव परवलय भी हो सकता है, शांकव दीर्घवृत्त भी हो सकता है, अतिपरवलय भी हो सकता है, युग्म रेखा भी हो सकता है। अब शांकव को और अच्छे से समझने के लिए हम एक प्रयोग करके देखते हैं कि कोई बिंदु P विभिन्न स्थितियों में है तो निश्चित बिंदु S जिसके निर्देशांक A0 है और एक नियत रेखा है, तो बिंदु P की स्थिति P1 है, तो उस स्थिति में S1 P1 बराबर P1 N1 और बिंदु P की स्थिति बदल गई तो S P2 और P2 N2 बराबर है। इसी तरह से S P3 P3 N3 के बराबर है, S P4 P4 N4 के बराबर है। तो बिंदु P की विभिन्न स्थितियां हमें मिल रही हैं, P1, P2, P3, P4। ऐसे बहुत सारे बिंदुओं को मिलाने से जो वक्र हमें मिलेगा वह बिंदु पथ होगा। लेकिन यहां यह उस शर्त का पालन कर रहा है कि निश्चित बिंदु से दूरी और नियत रेखा से दूरी सदैव बराबर है, यानी अनुपात एक है, तो उस स्थिति में बिंदु P का जो रास्ता होगा और बिंदु P को की विभिन्न स्थितियों से मिलाने से जो वक्र मिलेगा वह परवलय होगा, जो शांकव है।